Hello viewers, Anana creations में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे HOMEMADE POTATO TONER। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये HOMEMADE POTATO TONER हमारी स्किन को फेयर करता है क्योंकि पोटैटो में नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है जो हमारे चेहरे की रंगत को गोरा करता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलो इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें एक मीडियम साइज़ का पोटैटो लेना है और उस पोटैटो को हम ग्रेट करके इसका जूस निकालेंगे। हमें पहले इसे ग्रेट करना है, है ना। ये हमने पोटैटो ग्रेट कर लिया है और अब हम इसे स्ट्रेनर की मदद से छान कर इसका जूस निकाल लेंगे, है ना। ये देखिए, हम इसे इस तरह से इसका जो किसा हुआ मटेरियल है वो हम इसे स्ट्रेनर में डालेंगे और इसे इस तरह से इसका जूस निकाल लेंगे, है ना।
जो घी है ना कम वाला वो रख दी।
ये हमारा जूस निकल कर तैयार हो गया है। अब हम इसमें 10 एम एल डिस्टिल्ड वाटर डालेंगे। 10 एम एल यानी इसमें हम 5 टीस्पून डिस्टिल्ड वाटर डालेंगे क्योंकि हमें इस पोटैटो जूस को डाइल्यूट करना बहुत ज़रूरी है। हम इसे डायरेक्ट चेहरे पर अप्लाई नहीं कर सकते। इसे करने के लिए हमें चेहरे पर लगाने के लिए पहले इसे थोड़ा डाइल्यूट करना है। डाइल्यूट करने के लिए हमने डिस्टिल वाटर का यूज़ किया है। अब हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे इस स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र कर लेंगे, है ना। ये हमारा स्प्रे बॉटल में सारा जूस ट्रांसफ़र हो गया है। अब हम इसे अपनी स्किन पर लगाकर ट्राई करते हैं और देखते हैं कि कैसा बना है। ये देखिए कितना अच्छा और बहुत शानदार बनकर ये तैयार है। तो आप भी अपना HOMEMADE POTATO TONER घर पर बनाइए और अपने अनुभव ANANA CREATIONS के साथ शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.